परिवर्दन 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 जा उठी है शिवती शक्ती जा उठी है शिवती शक्ती नाई लाएगी परिवर्दन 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 परिवर्कन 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 जा उफी है शिवकी शक्ती नाई लाएगी परिवर्कन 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 ओम शान्ति बहुत धर्म में एक दूसरा सांप्रदाय कहो या दूसरी एक शाखा कहो जहन है और जहन एक क्रांतिकारी धर्म है अब तक की जो रुड़िवादिता है बौद धर्म में भी उसका विरोध करने वाला वो धर्म है जहन ऐसे जहन धर्म में एक महिला थी कभी जिसका नाम था रेंगेटसू ये जो रेंगेटसू थी ये गाव गाव भटकती थी एक जगा से दूसरी जगा जाती थी एक बार सर्दी के दिन थे और वो किसी गाव में पहुची शाम हो गई थी थंड बहुत थी वो तो एक जैसे सन्या सिनी रहने के लिए उसके बास कुछ नहीं तो उसने अलग-अलग घरों पर जाकर दस्तक दी कि एक रात के लिए मुझे रहने दो परंदू उस समय के जितने वो लोग थे बौद धरुम के वो सबी जहन के विरुद्ध थे इसके लिए किसी ने भी उसको रहने के लिए जगा नहीं थी और रात हो गई थी अब उसके लिए कुछ भी बचा नहीं था तो वरेंगिट सो वहाँ से निकल कर गाव के बाहर जो जंगल होता है वहाँ चली जाती है उस जंगल में एक चेरी का व्रिक्ष होता है और वहाँ जाके कैसे तैसे लेट जाती है क्योंकि रात बितानी है किसी ने उसको सहारा नहीं दिया अकेली महिला और वहाँ लेटे लेटे अचानक उसकी द्रिष्टी अकाश की ओर जाती है आकाश वो पेड जिसके नीचे वो लेटी हुई है उसके वो पत्ते चंद्रमा अंधियारी रात और वो मौन वो निस्तब्द शानता और वो देखते देखते और उस खामोशी को सुनते सुनते अचानक उसकी मन में कुछ हो जाता है जैसे की एक जागरिती आ जाती है जैसे की चेतना जाग जाती है और वो एकदम से अभी तक जो मन में थोड़ा सा दुखता किसी ने रात में रुखने के लिए जगा नहीं दी एकदम परिवर्तित हो जाता है विचार बदल जाते हैं और सोचने लगती है कितना ये सौंदर्य है यहाँ पर रात का आस्मान का, सितारों का, चंद्रमा का, इस्वन का, इन व्रुक्षियों का यदि मैं किसी के घर में सोई होती, किसी ने मुझे पना दी होती तो ये जो सौंदर्य मुझे दिखाई दे रहा है, ये जो अचानक से अनुभव हो गया दिह से न्यारेपन का वो शायद नहीं हो पाता, और एकदम से उसका रिदय धन्यवाद से भर जाता है तथा ता, ये शब्द है जेन धर्मों में जैसे की यही तो वो पल था और यही तो वो क्षण था, सचनेस अंग्रेजी में जो सच शब्द है, दसनेस और सचनेस एंलाइटन्मेंट का जिसमें एकदम से चेतना जाग गई इस हाथसे में, इस इंसिडन्ट में, ऐसा अध्यात में कुछ भी नहीं है सबने उसे जगा नहीं दी, वो जाकर जंगल में थी, सो रही थी और निसर्ग के उस सानिध्य में, अचानक से ही कुछ हो गया ना ही वो कोई भगवान का चिंतन वहां कुछ कर रही थी, ना कोई भक्ती कर रही थी परन्तु उस एकांत के कल में, जाकरन हो गया और उसी समय आधी रात जैसे वो वहां से भागी और गाव में एक एक को आकर धन्यवाद करने लगी उठा उठा कर, कि आपका बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे अंदर रहने के लिए जगा नहीं थी क्योंकि अभी अभी उस जंगल में मैंने ऐसा एक अध्विति और अध्यात्मिक अनभो कर लिया इतने समय से कितावे पढ़ कर जो नहीं हुआ इतने समय से ध्यान की मुद्रा में बैट कर नहीं हुआ इतने समय से प्रवचन सुनने से जो नहीं हुआ इतने समय से साधना चालू है इतने समय से तीर्थ यात्राए कर रही हूँ वो फिर भी नहीं हुआ और कहा हो गया वो? अचानक एक पल में अध्यात पल में जेतना जागरित हो गई इसके लिए मन को सब तरफ से हटा कर किसी ऐसे स्थान में जगा में जहां हलका बन है जहां सारी जिन्दा एक तरफ हो गई है सहच बिना प्रयास किये उस पल में जाके छोड़ दो वो अचानक कुछ होगा कुछ नहीं जिन्दन केवल जैसे की विचार सारे समापत हो गए वो बैठे वहाँ पर और केवल और केवल देखने लगी आकाश को प्रकृती को जो शायद उसमे इस तरह से कभी नहीं देखा था और वहाँ पर जाकरन हो गया तो आज अंतरराश्ट्रियों महिला दिवस इंटरनेशनल विमेंस टे आठ मार्च सारे विश्व भर में ये वनाया जाता है इस समाज में स्त्रियों की जो भूमी का रही उनका क्या महत्व रहा इस समाज की संरचना में स्त्रियों का क्या योगदान रहा उसको मानना और उसको मनाना उनको संमानित करना गवरवानवित करना इसके लिए विशेश ये दिन मनाया जाता है और इस वर्ष में जैसे हर वर्ष में एक थीम होता है इस वर्ष में भी एक थीम है एक ब्रिदवाक्य या ऐसा एक वाक्य ऐसा एक सार कि जिस पर सारे साल तक काम करना है सबको बिश्व भर में के बद स्त्रियों को नहीं पूर्शों को भी स्त्रियों के लिए और वो इस पार का वाक्य है Press for Progress Press for Progress अरता जैसे कोई बटन दबाते हैं, प्रेस किया बटन वैसे बटन दबाना किसके लिए प्रोग्रेस के लिए तो उनों ने ऐसे पाच चीजे बताई है जोगी प्रोग्रेस के लिए करनी चाहिए और वो पाच चीजे है पहला है कि मेंटेन जेंडर पैरिटी माइंडसेट अर्थात लेंगिक समानता की मानिसिक्ता को बनाए अर्था स्त्री और पुरुष ऐसा नहीं कि स्त्री छोटी है और पुरुष बड़ा है द्वापर युक से जो मनुष्यों का इतिहास देखा जाए तो उसमें यही देखा गया है कि यह समाच पुरुष प्रधान था स्त्री को तो संपूर नभई नहीं समझा गया है स्त्री को आधा मनुष्य समझा गया है कहीं कहीं किन-किन सब्विताओं में किन-किन सब्विताओं में यह माना गया है कि केवल पुरुष में आत्मा रहती है स्त्री में तो आत्मा ही नहीं है किन-किन सब्विताओं में ऐसी-ईसी माननेता है कि पुरुष के होते हैं 32 दाथ पर त्रियों के दो कम होते हैं उसको हमेशा कम समझा गया है जितने शास्त्र लिखे गए संसार में सभी पुरुषों ने लिखे है सारी मर्यादाएं जो बनाई है पुरुषों ने बनाई है सारे जो नियम है मनुष्य सब्विता के सब पुरुषों द्वारा है स्त्रियों को हमेशा नीचे रखा गया है द्वारम के में कम नरकस्यनारी और जो सादूसंत मोक्ष की कामना करने लगे उन्होंने सबसे बड़ा बाधा उनके मार्ग में जो बताई वो स्त्रिको ही बताई इनके वज़े से और आए सब ये नरक का द्वार है राम को किसे ने कभी नहीं कहा कि तुम भी अगनी परिक्षा तो सीता को कहा राम तो भटक रहा था जंगल में बंदरों के साथ उसको किसे ने नहीं कहा देनी तो दोनों को चाहिए थी दूसरा है चैलेंज स्टेरियो टाइप्स एंड बाइसेस अर्थात रूडी वादिता और पुर्वा ग्रहों को चुनोती देना अब तक कि जो साड़ी रूडी वादिता है उन सब को चुनोती देना स्टरी को हमेशा दास या दासी बना कर रखा गया है स्टरी पत्र भी लिखती है तो क्या लिखती है मेरे प्राण परमेश्वर और नीचे लिखती है आपके चर्णों की दासी दौपर से अब तक का इदियास आएंगे उसमें भी तो नीचे रखा गया प्रदान सुग्रुष प्रदान समाज रहा और वर्तमान समय में स्टरी ने जो किया एक स्टी है पश्चिम की वेस्टन एक है पूरब की धक्षिन पूरब भारत इस्टन ओरियंट एन उक्सिडेंट भी कहा जाता है इसको भारत की जोस्त्री है वो दभी हुई रही और पश्चिम की जोस्त्री है उसने विद्रोह किया और विद्रोह में उसने क्या किया हम पुर्षो से कम नहीं है और पुरुषों की नकल चलोगी हम वही सब करेंगे जो पुरुष भी करते है वही वस्त्रों और सब कुछ परन्दू इस मेस्त्री की गरिमा को गई दो चीजों में एक गुलाम दूसरी पुरुष की नकल करना पुरुषों जैसा बनना है जो पुरुष कर सकते हैं वो हम भी कर सकते हैं जो जो उनोंने किया वो मैं भी करूंगी परन्दू नारी का अपना एक संदर्य है अपना एक व्यक्तित्व है वो नकल करने में भी अपने व्यक्तित्व को खो गई है उसका अपना विक्तित्व उसमें भी खो गया है भारत में ये हुआ पर पश्टिम में जो हुआ वो भी कोई बहुत अच्छा नहीं तो दूसरा है अब तक की जो सारी रूड़िवादित आए हैं उनको चुनोती देना तीसरा है Forge Positive Visibility of Women अर्थात महिलाओ की साकारत्मक प्रत्यक्षता करना अब तक उनके प्रति जो भी negativity भरी हुई है समाज में संसार में सब जगा पर उसको खतम करना ये तीसरा है चवथा Influence Others Beliefs and Actions साथी जो है उनको अपने विचारों से प्रभावित करना जो नविन विचार होंगे वो और पाचवा Celebrate Women's Achievement महिलाओ ने जो भी उपलब्दी की है उसका किर्दिगान करना उसकी महिमा करना तो ये जो बने हुए है ये United Nations के तरफ से बने हुए है ऐसी ये पाच है हम बात करेंगे Press for Spiritual Progress उनके ये सारी जो बाते है ये थोड़ी संसारिक बाते है Gender Inequality नहीं होनी चाहिए ये नहीं होना चाहिए वो नहीं होना चाहिए इस तरह की बाते हैं ये सारी परंदू इस महिला दिवस में कुछ बाते समझने जैसी है और फिर हम बास्तविक चर्चा में आएंगे एक तो आत्मा भी इस्त्री है एक रिती से सारी आत्मा इस्त्री है बाबा ने कहा है आत्मा है क्या है? फिमेल से, मैं एक ही मेल हूँ गोपिवल लप एक ही है सारी कौन है? प्राइट गुरूम एक है बाकी सब ब्राइट से प्रियतम एक है बाकी सब प्रियतमाए प्रमातमाएग बाकी सब आतमाए प्रियों की पहले थोड़ी बात करते हैं जैसे कहा स्ट्रियों का अपना एक विक्तित्व है उसकी सुन्दरता पुर्शों की नकल करने में नहीं है अपनों को ओचा दिखाने के लिए हम वो दिखाये वो करें जो वो कर रहे है उन में अपना एक संदर्य है अपना एक व्यक्तित वा अपनी एक परसनेलिटी है ये और दूसरा गुलामी को भी ना सहन करे स्वैम को स्वतंतर रखना किसी की गुलामी नहीं किसी पर निर्भरता नहीं ये अत्मा के दृष्टी से भी और स्त्री अगर है उसकी दृष्टी से भी संपूर्ण फ्रीडम संपूर्ण मालकियत की संसकार संपूर्ण स्वतंतरता अर्थात किसी की अपनी एक यूनिक नेचर अपना एक अनूठा सुभाव अपना एक अद्वितिय सुभाव जो की जरूरत नहीं है किसी की भी नकल करने की किसी के जैसा बनने का संसार में ये जो सारे पुरुष है इसकी आउशक्ता नहीं है क्योंकि बाबा ने तो ऐसे कहा है आत्मा केवल चोला धारन कर दिये परन्तु फिर भी जो आत्मा स्त्री चोले में है उसमें कुछ-कुछ विशेष्टा है सबसे बड़ी विशेष्टा है उसका समर्पन ये गुन पुरुषों में कम है पुरुष अक्रमक है हिंसा इधर जादा है पुरुष्ट्री अनाक्रमक है समर्पन का भाव इधर बहुत है जब आत्मा स्त्री शरीर में होती है परमात्मा के सामने समर्पन करने में बहुत अधिक सहज़ता है उसको क्योंकि संसकार में ही समर्बन है दूसरा सहनशीलता स्त्रियों में जो सहनशीलता है उतनी पुर्षों में नहीं इस क्लास में हम ऐसी अठारा महिलाओं की चर्चा करेंगे जो की द्वापर से अब तक हुई और एक-एक के जीवन से कुछ न कुछ सीखने का प्रयत न करेंगे कैसे हम उन सब को ज्ञान से जोड़े शायद अठारा भी छोड़कर जो सत्रा है उन में से हम भी कभी कोई न कोई हो सकती है क्योंकि वो सारी की सारी महान आत्मा हैं इस संसार की तो सहन शेक्ता और एक चीज़ स्त्री का अपना एक व्यक्तित है हम इसी पॉइंट को बार बार कह रहे है जरूरी नहीं है किसी की वो मा ही रहे क्यों मा रहना है जरूरी नहीं किसी की वो बहन ही रहे क्यों बहन रहना है जरूरी नहीं किसी की वो पत्नी ही रहे क्यों पत्नी रहना है जरूरी नहीं किसी को बेटी ही रहे वो केवल नारी और शिव शक्ती भी तो है शक्ती रूपा है वो नारी है बस पुरुष की क्यों और शक्ता है ये भी एक बंदने ये भी एक निर्वरता है हाँ यदि उसे अरधांगी नी बनना ही है तो एक शिवकी यदि उसे बहन बनना ही है तो जैसे उस दिन भी सुनाया था एक सिवा केंद्र पर एक अध्यात्मिक एक्टिविटी चल रही थी जिसमें बिनन बिनन ग्रूप्स को भिनन भिनन सम्मंद दिये थे बाबा को याद करने के एक ग्रूप को दिया था बाबा भाई है तो उस ग्रूप में एक माता ने आकर सामने बताया कि बाबा को भाई तो मैं हमेशा से ही मानती आई हूँ उसने कारण बताया कि जब ग्यान में आई थी तो पती बहुत तम करता था और मैं बाबा से कहती थी भाईया मेरे राखी के बंधन को निभाना पवित्रजा की लाज तुम्ही रखना बस तो वह एक भाई है वह एक पती है वही बेटा है क्या जरूरी है कि इस तरह से ही आइडिंटी हो कि ये इसकी मा है क्या उसका अपना कोई रखते तो नहीं है क्या जरूरी है कि ये इसकी पत्नी है या इसकी बेहन है या इसकी बेटी है उसका अपना एक separate प्रतक अस्तित्व है तो सहंशीलता बहुत अधिक है पुरुष तूट जाता है बहार से आक्रमक है बहार से शक्तिशारी दिखाई देता है परन्तु अंदर से तूट जाता है अगला स्त्रियों में समवेधन शीलता बहुत जाता है प्रेम की समवेधन शीलता पुरुषों में इतनी नहीं प्रेम के सुक्ष्म भावों को जितना स्त्री समझ सकती है उतना पुरुष नहीं इसलिए जितने भी पुरुष संत हुए है जैसे जैसे उनकी भक्ती आगे बढ़ते गई उनके संसकार स्त्रेन होते गए तेमिनाईन क्योंकि स्त्रियों में समर्पन है और जैसे जैसे व्यक्ती आगे बढ़ते जाता है अध्यात्म में भी वो स्त्रियों समान नाजुक होते जाता है अंदर से संतरिधैन नवनीत समाना वो जो रिसेप्टिविटी, वो जो संवेदन शीलता है बहुत अधी बढ़ जाती है वो सुक्ष्म भावो को जान सकता है दूसरों के मनों के ये भी एक सवाव है तो ये कुछ बाते स्त्रियों की है भाबा ने कहा है पाच विकार पुर्शों में है पाच विकार स्त्रियों में भी है परन्तु फिर भी कुछ-कुछ विकार स्त्रियों में थोड़े ज़्यादा है इर्शा पुर्शों में क्रोथ एक कहानी है जिसमें एक स्त्री है जो बाहर जाती है तो उसको एक गरीब लड़की दिखती है विचारी जवान है अच्छावेश साल की तो उसके पास कोई भी नहीं है वो कुछ सामान खरिद रही है बाहर देखती है वारिश आरी है और वो भीग रही है तो इस श्रीमन्त महिला को उस पर दया आजाती है उस तरी पर और उसको उससे बात करती है उसको लगता है, वो कहती है, मेरा कोई भी नहीं पिता दे, वो भी चल लगए, ये भी चल लगए, बाहर आगई गाओं में, मैं शहर में आई, मेरा कोई नहीं, तो उसको बड़ी दया हाती है, और वो उसको लेके आती है, अपने घर में, और उसको सब सामान वगरे देती है, साड़ी और देती है, घर पे रखती है, फिर उदर से पती आता है, वो कहता है, ये को ने? वो कहती है कि, ये मुझे ऐसा ऐसे हुई, ये मिली मुझे, अब ये हमारे साथ ही रहेगी, तो पती एकदम अबजेक्शन लेता है, ये किसी को भी तो लेके आती हो भिकारिन को, और अब कहती होगी, घर पे ही रहेगी, वो कहती है, हाँ मैंने ठान लिया है बस, अब मुझे इसकी मदद करनी है, ये हमारे साथ ही रहेगी, तो पती तो पहले विरोध करता है, फिर दिखा है, थोड़ा वो नहाने चले जाता है, और आता है वापस, और फिर कहता है, चलो हमको पार्टी में जाना है, वो पत्नी कहती है, चलो, वो कहती है, उसको नहीं लेके जाओगी, वो पती पुछता है, वो क्यों आएगी, तो वो पती उसकी तारीफ करने लगता है जान बोज कर अब वो तो कितनी अच्छी है, कितनी सुन्दर है वो तो चलनी ही जाए जब से मैंने देखा है पता नहीं कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा है वस उसको देखने की इच्छा होती अब पत्नी को कुछ हो रहा है तो वो थोड़ा और बाहर जाता है तब तक पत्नी कुछ पैसे लेके नौकर के हाथ में उस लड़की के पास भेजवा देती है और कहती है कि अब तुम जा सकती हो यह नाटक हमने बच्पन में दिखा था पती की भूमी का सुरेश और बेराय जी ने की थी उसमें इर्शा हुतन हो गई पती ने अगर डाइरेक्ट कहा होता कि उसको निकान दो तो और कभी नहीं मानती उसने तोड़ा मार को बदल दिया और उसने खुदी उसको भगा दिया एक सुक्ष्म भाव इस पर काम करना होगा सबको विशेश एक जैसे पुर्शों में क्रोध है अंकार है वैसे तो दोनों में दोनों है पर कुछ-कुछ प्रधानता इधर है पजेसिवनेश ये मेरा है ये भाव तो आज की इस क्लास में हम ऐसी अठरा महलाओ की चर्चा करेंगे जो बहुत महन थी कुछ-कुछ के बारे में हम थोड़ा कम जानते हैं कुछ-कुछ के बारे में जदा कुछ-कुछ के नाम आपने सुने होंगे और कुछ-कुछ के नाम शायद आपने कभी नहीं सुने होंगे ऐसी ये सारी महान मैद्रा है द्वाब पर से अब तक की तो तो कुछ-कुछ बाते हमें उनसे भी सीकनी है और ये सारे बाते वो होगी जो इस पुर्शार्थी जीवन में हमें उन्नती की ओर ले जाए जो हम अपने पुर्शार्त में उनका प्रयोक कर सके ये सारी वही बाते होगी तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले जो महिदा है उसका नाम है ललेश्वरी कश्मीर से कौन है? लल देड़ उसको कहा जाता है लल देड़ नाम से ही वह बहुत प्रसिद्ध है सारे कश्मीर में ललेश्वरी एक संत हुई है बारावी शतावती में बच्पन में विवा हो गया फिर पती के साथ नहीं ठीक रहा फिर छोड़ कर सन्यासी बन गई ये एक ऐसी महिला संत थी कि उसमें बहुत सारी कविताय लिखी जिसको वो लोग वाक कहते है बाद में इन सब का अलग-अलग भाशाओं में ट्रंसलेट किया गया ये एक ऐसी महिला है जिसने जो कुछ लिखा वो जैसे समाज से विद्रो हो था अब तक की सारी रूडी वादिताय जो थी उसके विरुद्ध उसने आवाज उठाई और एक विशेष्टा इसकी ऐसी थी इतनी देह से न्यारी थी कि निर्वस्त तरहो कर घूमती थी उस पर भी उसमें बहुत कुछ लिखा उसकी जो रचनाय हुए है वो इंग्लिश लिटरेचर हिंदी लिटरेचर में सिखाई जाती है क्लासिस होते है उसके उपर उसमें ऐसा गहन भाव है देह से न्यारेपन का कि जैसे सूफी लोग भी उसको बहुत मानते है मुसलिम लोग भी उसको मानते है हिंदू लोग भी उसको मानते हैं सूफियों ने उसका अपना नाम लिखा और इस व्यक्तित्व के बारे में बहुत कम जानकारी लोगों को है ऐसी एक महिता थी बारावी तेरावी शतापती में उसके बारे में जो कुछ लिखा गया है बाद में लिखा गया लगभग तीन सो वर्ष बात डाइरेक्ट नेरेटिव कोई भी नहीं है पर एक बात पूरे उसके इसमें दिखाई देती है कि उसका चित्त जो था वो विद्रोही था और एक ब्रह्मा कुमार या एक ब्रह्मा कुमारी अर्थात विद्रोही अब तक की सारी परंपरा है अब तक की सारी रूडी वादिता है अब तक का सारा जो पूर्शार्थ विद्रोह अपने आप से भी विद्रोह मैं ये सारा जो कर रहा हूँ उसी के विरुद्ध चले जाना क्योंकि ये वो नहीं है जो मुझे करना चाहिए ऐसा विद्रोह का भाव विद्रोह अर्थात रिवॉल्ट विद्रोह पता है न सारे लोग राजा के खिलाफ चले जाते है प्रचा रिवॉलुशन क्रांती विपलव जैसे 1857 की क्रांती थी अस्विकार कर दिया अंग्रेजी सत्ता को परंतु क्रांती कुचल दी गई और विफल हुई पर वो क्रांती की आवास थी ऐसी आत्म क्रांती लानी है ओम शांती से ओम क्रांती ओम शांती से ओम क्रांती जब तक यह क्रांती नहीं होगी इधर हम बदलेंगे नहीं प्रेस टुप फॉर प्रोग्रेस ये स्लोगने आज जो विशे है जिस पर हम चर्चा कर रहे है उसका नाम है जाग उठी है शिव की शक्ती शिव की शक्ती मैं आत्मा हूँ यदि मुझे जागना है जागने के लिए क्या जरूरी है व्यक्ती कब जागता है नहीं कोई सोया है ठीक है जागता कब है जागता कब है एक व्यक्ती सोया है उसको जगाना है क्या करेंगे एक तो आवाज होनी चाहिए तब व्यक्ती जागता है कैसा आवाज छोटा मोटा हाथ किभारावाज चाहिए थोड़ा एक कोई सोर आए उसको आप कैसे जगाओगे एक तो आवाज करोगे jord से दूसरा उसको धक्का जैने से तच करने से नहीं उठेगा धक्का चाहिए उसको तीसरा, शोक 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 लगना चाहिए आत्मा को तो ही आत्मा जागती है आत्मा जनम जनम से सोई पड़ी है फिर क्या पानी डालो उसमें थंडा थंडा वो भी ऐसा पानी डालो कि एक दब उठके ही खड़े हो जाए रजे ही छोड़ कर उठने के लिए ये सारी जरूप हूँ परमधाम निवासी हूँ बाप आये है वर्षा देने के लिए मैं इतना काफी नहीं है आत्मा उठ जाए उसके लिए क्या चाहिए धका शोक जिस ऑक्सिजन के वज़े से सो रहा है उसको तोड़ा खीच लो और क्या करेंगे कोई सो रहा है उसको उठाने के लिए लकड़ी तो ले लो हाथ में और क्या करो एक दो उसको पकड़के दो व्यक्ति उठता है यही चाहिए आत्मा भी ऐसी सोई हुई है उसको उठाने के लिए भी यह सारी चीज़े चाहिए जो वर्द तो जटका चाहिए एक बार हमने ग्यान सर और स्पार्क विंग का एक ख्लास कराया था बाबा ग्यान एस शौक एब्जॉर्बर बाबा का जो ग्यान है न वो शौक एब्जॉर्बर है पर अभी हम सोच रहे हैं शायद वैसा नहीं होना चाहिए था यह ग्यान शौक को एब्जॉर्ब करता है जैसे कार होती है उसमें शौक एब्जॉर्बर होते है या दो ट्रेन के डिब्बे होते है बीच में बफर होता है ताकि गाड़ी एकदम से रुप जाए तो दोनों टकराएं नहीं लगना चाहिए या करंट जब जोड़क देने वाला चाहिए कि आतमा उठ जाए उसमें से और विद्रो करे ये क्या मैं कर रहा हूँ स्वेम स्वेम के विरुद्ध विद्रो अपने ही दिन्चरिया के विरुद्ध विद्रो कि ये दिन चले आभी और नहीं चलेगी हरताल आत्म हरताल आत्म करांती तो ये जो महिन्दा थी ललेश्वरी विस्तार आप पढ़ सकते है या जो लोग कश्मिर में रहते है पूरे कश्मिर में इसके ही वाक सुनाया जाते है कई अलग अलग नाम है इस एक ही महिला के वो कितनी पहले हो चुकी है पर अब तक भी उसका सारा किसी ने इंगलिश में ट्रंसलेट किया और उसके एक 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 चीज जो उसने लिखा है I come from nothing, I go to nothing मैं शुन्य से आई हूँ शुन्य की और जा रही हूँ ऐसी एक अनपड महिला पर बाते जो उसने लिखी है गजब की लिखी है विद्वानों को भी सोचना पड़ता है उसमें वो जो लिखाया है उसके उपर तो प्रतीक क्या है क्रांटी विपलो, रिवॉल्ट बगावत, बागी बनना है अध्यात्मिक बागी स्पिरिच्छल रिवॉलुशनली तो ही परिवर्तन होगा संसार भर में जितने महान देश हर जगा पर क्रांटी हुई उसके बाद ही परिवर्तन हुआ फ्रांस की क्रांटी रूस की क्रांटी, भारत की क्रांटी अफरिका की क्रांती अमरीका की क्रांती सब देशों में क्रांती हुई गुलामी से छुटे वैसे आत्मा भी गुलाम है बंधन में है क्रांती चाहिए उसके बाद ही छुटेगी तो पहली महिला ललेश्वरी दूसरी मीरा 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 ने भी ऐसी एक रांदी की ललेश्वरी का जो परमात्मा था वो निर्गुन कोई था उसने किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं लिया कहीं पर उसने निर्गुन निराकार की उपासना की वो कौन है वो उसे कोई पता मीरा का भगवान कोई एक साकारी था, सगुन था कोई उसको उसने अपना सर्वस्व मान लिया और उसकी अवस्था को शायद कोई समझ नहीं पाया उसमें जो वहराग वो आत्मा को जनम जनम की साधना के बाद ही प्राप्त होता है किसी आत्मा को सहज वहराग नहीं होता है संसर से चिपके रहते हैं संसार से लोग किसमें जन्म से ही वेराग होता है जन्म से ही जन्म से ही संसार की आ सकती नहीं कोई-कोई चीवन में धक्ये खाते है किसी पत्नी में बहुत प्यार है पत्नी मर गई फिर उसके बाद में वेराग किसी प्यार है उसने धोका ले दिया फिर वेराग भरतरी जैसे धोका मिला वेराग आ गया हर एक की वेराग की गाता अपनी अपनी है परन्तु कुछ-कुछ आत्मा है संसार में ऐसी होती है वेराग के साथ ही जनम लेती है बच्चपन से ही जैसे इस संसार मिथ्या है किसी से कोई लेना लेना नहीं है बच्चपन से ही लक्ष इतना पहले से ही फिक्स है कि ये है गंतव्य वो उन गलियों में गुसते ही नहीं संसार की पहले गुसो फिर धक्ये खाओ और फिर निकल के बाहर आओ यह सब करना ही नहीं है ऐसी कुछ-कुछ आत्माय भी संसार में है देवेकानन्द के जीवन में एक प्रसंग है जब कोई उनसे एक पर कहता है क्या तुम में जलसी उत्पन्न हुई है उन्होंने लिखा I am born without jealousy in my heart जलसी और अपवित्रता और काम मैं इनके बिना ही जन्म लिया हूँ यह क्या है मुझे पता ही नहीं अविद्ध्या है इनकी I am born without jealousy in my heart ऐसा वेराग मीरा का वेराग परम वेराग है मीरा का परमात्म प्रेम परम परमात्म प्रेम है उसे किसी की परवानी, लोक लाच की परवानी वह राजस्तान जहां घुंगट नहीं उठा कभी स्त्रियों ने खोला नहीं सड़कों पे नाच रही है लोग कहें मीरा भई बावरी सासु कहें घर फोडी परंदू कितनी अचल है अपनी भक्ती में तो मीरा प्रतीक है दो चीजों का पैराक और परमात्म प्रेम स्त्री का संदर यह यही है देहधारी से प्रेम करना नहीं उस से प्रेम करना जो परम संदर है उस से प्रेम करना जिसके परे इस संसार में और कुछ भी नहीं और आत्मा यदी स्त्री है और परमात्मा एक ही उसका पती है तो उसकी बुद्धी देहधारे में कभी नहीं जा सकती तो दूसरी महिला है मीरा एसे तीन व्यक्तित्व संसार में कहे गए है जो सदेह देहसथ विलीन हो गए ऐसा घ्न के हिसाब से नहीं हो सकता परंतु माना जाता है ऐसे तीन लोग है भक्तिमार्ग के जिनके लिए ऐसी मान्यता है कि शरीर सहित समा गए परमात्मा में ज्ञान तो ऐसा नहीं कहता ये शायद बाद में भक्तों ने वाते वताई होगी एक मीरा है जो सदेह सहित कृष्ण की मूर्थी में समा गए दूसरा चैतन्य महाप्रबू थीसरा संत दुकाराम सकुवाई के बारे में भी कुछ-कुछ कहते है हमाएंगे उसके उपर भी इस तरह की बर ये तीन मुख्य है तो आत्मा यदी स्त्री है तो इस आत्मा रूपी स्त्री का सुंदर्य किसमे है उस परमात्मा मेश समर्पन उस परमात्मा से ही प्यार उसके सिवा कुछ भी अच्छा नहीं लगता भोजन भवन भलो नहीं लागे ना भोजन अच्छा लगता है ना भवन अच्छा लगता है मानी का मोती सबहम त्याग्य गले में पहली सेली गले में तुलसी माला पहन रखिये बहुत राजिक, राजपूद घराने की थी, बहाँ उसके शादी हुई थी, परन्तु वैराब है सबसे, कुछ अच्छा नहीं रगता इसके लिए कहा, दो बाते स्त्रीयों के विशे में, स्त्रीय अर्थात वो नहीं जो दासी है, परन्तु इसका विद्रो ये भी नहीं कि स्त्रीय अर्थात जो पुरुष के आगे जाने की कोशिश करे, पुरुष जैसा बनने की कोशिश करे, क्यों उसको बनना है किसी के जैसा उसका अपना वेक्तित हो है अपनी ब्यूटी है तो दूसरी महिला मेरा तीसरी गंगा सती सुना ये सारी मेरा तो अभी अभी की है पंदरावी शताब्दी सुलावी शताब्दी गंगा सती गुजरात से है वो भी एक ऐसा ही वेक्तित हो है परन्तु अध्यात्म का जैसे शिकर है उसका जो पती है जो दिखाया वो भी बहुत सादक है बहुत अच्छा उसका बेटा दिखाया है और बेटे की एक बहु दिखाई है ये जो गंगासती है इसके पती ने अपनी योग की शक्ती से एक गाय मरी हुई थी उसको जिन्दा कर दिया था पर बाद में उसको बहुत पश्यता भी होँआ था इस बात का कि मैंने ये क्या है अपनी शक्ती का किसलिए प्रयोग कर रहा हूँ तो उसने का आप मैं समाधी ले लेता हूँ उसकी पत्नी ये जो थी गंगासती उसने का मैं भी लेती हूँ पर उसने का नहीं तुम जो तुमारी जो बहु है उसको पहले ग्यान सिखाओ वहां से उसकी यातरा जैसे चालू हो रही है ऐसे उसने 51 लेटर्स जिसको भजन कहो वो लिखे और उस एक-एक में घहन अध्यात में चिपा हुआ है वो लिखते लिखते ही पुमानता उसमें आ गई यह हम इसलिए कह रहे हैं इनको हमने इसलिए लिया वैसे संसार बहुत सा रिस्त्रिया है पर यह हमें कुछ ही चुनी है यह प्रतीक है लिखने का बाबा को कुछ ना कुछ लिखते जाओ जब पुर्शार्त विहिन जैसा हो गया रिदय वो लिखते लिखते ही क्रांती हो जाएगी जैसे एक कविता लिखने गए कविता लिखो रोज एक कविता रोज एक कविता अब यह नहीं कह सकती कि मुझे कविता लिखनी नहीं आती है मीरा कोई सिंगिंग स्कूल में गई थी क्या या डांसिंग क्लब स्कूल जॉइन ती हो ता मीरा ने कही कुछ नहीं जब आत्मा खो जाती है तो जो निकलता है वो गीत और कविता ही निकलती है इसके लिए खो जाओ पेपर लेलो और लिखना आरंब करो अपने आप कलम पावर आजाएगी उसमें ऐसी पावर आजाएगी कि वो साधरन नहीं रहेगा जो लिखा हुआ है उसमें कुछ तो खीचेगा क्योंकि जो कलाकार जिस तिती में लिखता है वो इस तिती का प्रभाव पढ़ने वाले पर पढ़ता है ज्यानेश्वर महराष्टर के जो संत हुए है उन्होंने ज्यानेश्वरी लिखी भगवत गीता का जो टिका है एक जगा लिखा है शुरवात में ये मराठी चिया नगरी ब्रह्म विद्दे सा सुकाड करी गेने देने तुजची वरी या जगा वो मराठी भाशा का आवहान कर रहा है हे मराठी भाशा आजा वो ब्रह्म विद्दे का ब्रह्म विद्दे जो है संपूर्न ज्यान उस ज्यान का अवहान कर रहा है कि हे ज्यान तु आजा कहां आजा मराठी की जैसे ये नगरी है इस नगरी में तु आजा अर्थात तु प्रगट कर अब स्वैम को भाशा के द्वारा, शब्दों के द्वारा, मुझे तो कुछ पता नहीं, लिखना क्या करना है, ये मराठी चिया नगरी, ब्रह्म विद्धे सा सुकार करी, गेने देने, दगचिवरी हो देही यहा जगा, इस संसार को मुझे देना ह इसके लिए आवहान कर रहा है उस विद्ध्या का, परम ज्यान का तु आजा, प्रकट हो जा, लिखना लिखते जाओ, जैसे एक टॉपिक ले लो, प्रभू प्रेम क्या लिखा जा सकता है उसमें, किस गहराई से लिखा जा सकता है, ऐसा कि पढ़ने वाला आसु आजा है उसके, आखों से, यह हो सकता है, हो सकता है, परन्तु हमें खुद उस्तिति में स्तित होना पड़ेगा, उपर उपर से जुटा-जुटा लिखेंगे तो कुछ नहीं ह चो थी, जनाबाई, जनाबाई, महराष्ट की संत, बच्पन से ही जनाबाई जो थी, जो दूसरे संत थे, नाम देव, उनके पास थी, और धीरे धीरे सेवा वो अन पढ़ थी, लिखने नहीं, और सेवा करते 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 वो भी उस संत के साथ रहते रहते संत बन गई, सादू संगत जो है उसका ये प्रभाव है कि उसके रिधय में भी वो विठल वक्ती कृष्ण वक्ती जाग उठी और वो भी उसी जैसे फ्लो में तरंग में तहरने लगी जब मन पुर्शात न करने की इच्छा करे तब उन आतमाओं का संग करो कि जहां पर पुर्शात सतही होने लगे केवल बैठन है और वो सारी जो बाते वहाँ चल रही है एक पॉइंट बीच में ऐसी आ जाएगी जो बोलने वाले को भी नहीं पता वो क्या बोल रहा है पर वो सीधा हमें जाके टच हो जाएगी और वो जो पॉइंट होगी वो ऐसी पॉइंट होगी कि वो ही तो मिसिंग थी हमें नहीं तो पुर्शात का ग्यान किसके पास नहीं है सारे ब्रामन इतने सब पुराने है सब के पास सब पता है ऐसा कोई ब्रामन है जो कहता है कि मुझे घ्यान पता नहीं सबको पता है कोई गुरूप आ जाए तो छोड़ेंगे नहीं उसको जब तक वो कहें कि बस हमारे पास एक घंटा है तो एक घंटे में पूरा साथ दिन का कोर्स जब तक नहीं करा ले थे पता नहीं आगे मिलेगा की नहीं मिलेगा पकड़के उसको पूरा पिला दो ग्यान अभी अभी उदर पंड़भोन से जा के आया है पीस पार से हो के आया पर आपको लगता है यहां बचना नहीं चाहिए हाथ से इसको तो लाना ही है बिल बड़ी बेरहमी से रहम करते है ब्रामण वो कहता है मुझे जाना है बिल्कुल नहीं रुको एक ही डोस में आत्मा, परमात्मा, तीन लोग, सुरिष्टी, चक्र, सीडी, धारनाए, ब्रहमचरिय, मुरली और सेंटर का एड्रेस जरूर जाना है यहां पर है अच्छी बात परंदु देखकर, पात्र देखकर, नब्स देखकर, नहीं तो वही डिसर्विज भी करते हैं इसके लिए संग, जब कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, कोई पुरानी, कोई दादियों की इकलास है, सुन लो, वो आदे घंटे में एक पॉइंट ऐसा आ जाएगा, जो हमारे प्रश्ण का उत्तर होगा साथु संगत अगली है, मुक्तवई, महराष्टर की संथ, जो चार ज्यानेश्वर, निवरतिनाथ, सोपान और मुक्तवई, चार अनाथ हो गए, उनके माबाब आत्मत्या कर लेते हैं क्यों? समाज सिकान नहीं करता, क्योंकि पिता जो थे, विट्धल, पंथ, वो ग्रहस्ती थे परन्तु वहराग इतना जादा आ गया, सन्यास ले लिया, चले गए छोड़कर, रावानन्द के पास और वहाँ पर जब गुरू उनके मिले, उनके गुरू को उनकी पत्नी मिलती है, वो पत्नी कहती है कि मेरा पती वापस चाहिए, तो वो आशिरवाद दे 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 थे उसको, सभाग्यवती, और फिर बाद गुरू को पता चलता है, ये जो हमारा मेरा जोशिष्ट है, ये तो वो रात व रात माबाप चले जाते है बज़ ये चार भाहि बहने रह जाते है और उनका इतना अपमान इतना अपमान इतना अपमान कदम कदम पर अपमान कदम कदम पर लोग उनको सताते हैं उसमें से ज्यानिश्वर दो नंबर पर और जो छोटी बेहन है, छोटी सी जिसका नाम है मुकता, वो भी उतनी ही स्रेष्ट है, एक प्रसंग यह है जिसमें ज्यानिश्वर दुखी हो जाता है, यह सारा समाज कब तक सहन करेंगे, जहां जाता है भीक मागने दरवाजे, वो एक बार रूट जाता है, उसको यह छोटी लड़की मनाती है, और वो जो उसको मनाती है, वो जो भंगए उसका, वो जो भजन उसमें भी गहरा आत्म अध्यात्म चिपा हुआ है, एक एक वाक्य उसका जो है लिखा हुआ, बहुत गहरा अध्यात्म है, तो मुकता अर्थात वो प्रतीक है मुक्तवाई अर्थात वो प्रतीक है छोटी आयो में परंतु समझ बहुत है उसकी उसमें एक और दिखाया है तांग देव करके एक दूसरा एक योगी होता है अहुंकारी उसको भी वो पत्र का उत्तर लिखती है तो मुक्तवाई अगला है कानोपात्रा ये भी महराष्ट की एक संत है ये जो संत थी एक वेश्या की पुत्री थी और ये खुद भी फिर उसी घर में रहने के वज़े से उसकी मा जो प्रोस्टिट्यूट थी परंतु इस के रिधे में परमात्म भक्ति की जागरित होई सारी परिस्थिति आनुकूल प्रतिकूल थी विरोध में थी पर उस अवस्था में वो उस परमात्मा को उसने अपना पती समझ लिया बहुत सारा उसके साथ बाते होई पर इतने विरोध में भी अचल खड़ी रही वो जो मराठी का गीत है नको देवराया अन्ता अता पाहू प्राणहा सर्वता जाहू पाहे ए परमात्मा अभी मेरा अन्ता ना देख अगर तू अब नहीं आया तो मैं शरीर छोड़ दूँगी यह वस्ता उसकी हरी नीचे पाडस व्यागरे धरी नेले तस मजलाही जाहले ऐसे देवा जैसे कोई हिरन है और उसका बच्चा कोई एक शेर पकड़ के ले जाए तो उस मा को कैसे होता है कैसी तड़पती है हे प्रभू मैं तेरे लिए ऐसी तड़प रही हूँ देखो यह सारे वो भक्त है जो सब द्वापर में होए और इनको परमात्मा का पूरा परीचे नहीं था परंतु प्यार कितना था इसके लिए यह जितनी आत्माओं का नाम हम गिना रहे यह सब के सब आत्मा इस समय कहा है इसी परिवार में मीरा है की नहीं है मीरा तो बाबा मुगलियों में कहते उसको वाइकुंट का दर्शन हुआ इसका मतलब थोड़ी नहीं वाइकुंट में आएगी अब बोलो पर मीरा के लिए तो ऐसा कहते साक्षातकार से कुछ नहीं होगा बाबा जो बाते मीरा के लिए कहते वो अच्छली साक्षातकार के लिए कह रहे है परंतु मीरा तो इधरी है जिस मीरा जो इतने हुए है किसी ना किसी जनम में हम ही थे और हमने ही भगवान से इतना प्यार क्यों किया क्योंकि इस समय हमने उस से इतना प्यार किया उसकी ही वो स्मृतिया थोड़ी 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 दौपर से जनमों में जागरित होती रही इसकी लिए नहीं अक्का महादेवी करनाटक कोई है करनाटक से शिव को ही अपना पती मान लिया शिव को ही इनके लिए भी कहते है कि यह भी निर्वस्त्र देहभान से परे किसी राजा उसको पाना चाहता था परंतु उसको स्विकार नहीं था एक शिव को ही सर्वस्त्र मान लेना कहानी बहुत बढ़ी है समय हमारे परस कम है परंतु बहुत सारी वाते हैं इनके जीवन में भी कैसे उस महांता तक यह आत्मा पहुंची यह सभी आत्मा हैं इन सभी को संसार के पूरुष स्विकार नहीं थे किसी को भी संसार का पूरुष नहीं चाहिए था देहधारी से उनको कोई लेना देना ही नहीं था इन्होंने उसको ही अपना सब कुछ मान रखा था उस अवस्ता में और इन सब का जन्म कर देखो तो प्रतिकूल परिस्तितियों में है किसी का भी जन्म अनुकूल परिस्तितियों में नहीं है सब कुछ अच्छा है ऐसा कहीं पर भी नहीं है सब जगा विरोध है घर में विरोध समाज से विरोध या राज्य से विरोध या राजा से विरोध सब जगा प्रलोबन है सब जगा से परन्तु कोई भी प्रलोबन स्विकार नहीं किया ऐसी यह आत्मा अगली एक दूसरी आत्मा है तमिल नाडू की तमिल नाडू से कोई है? कोई नहीं? अंडाल अंडाल बारा अलवार है इन बारा अलवार अर्थत जो वैश्णव भक्त उनको अलवार कहा जाता है उन मेंसे ये एक हिस्त्री है इसने भगवान को अपने जैसे बेटा है कृष्णा छोटा उस रूप में इसकी भक्ती की जैसे सूर्दासने की कृष्णा की वक्ती वैसे ही इसकी भी है ये प्रतीक है भगवान को अलग-अलग संबंदों से याद करने का इसका मतलब मुझ आत्मा ने उस परमात्मा को अलग-अलग जन्मों में अलग-अलग संबंदों से याद किया है कभी उसको पती बनाया, कभी बेटा बनाया कभी सर्वस्व बनाया कभी मालिक समझा उसको परंतु संबंद उसी से ही जोड़े है और जैसे ही अभी इस संगम पर भगवान मिलने के बाद या उसके भी कुछ समय पहले एक असंतोश रहता है संसार की आत्मा उसे उन संबंदों में क्योंकि आत्मा त्रिप्त नहीं हो सकती लवकिक संबंदों से लवकिक संबंद जो है उससे आत्मा कभी भी त्रिप्त नहीं हो सकती आत्मा को त्रिप्त वो एक ही कर सकता है इसके लिए इन आत्मा उने भिन्न भिन्न संबंद जोड़े अगली है शारदा मा जब बहुत छोटी थी तब ही शादी हो गई फिर जब आई तो रामकृष्णा ने एक ही प्रश्णा उन से पिछा क्या तुम मुझे नीचे गिराने आई हो वो गया दिया नहीं मैं तुम्हें मदद करने आई हूँ वारी साहता करने आपकी अध्यत्मिक पुर्शार्थ के लिए और उसी रात उन्होंने अपनी ही पत्नी की शोडशी पूझा की उसको मा समझा सारे इत्यास में धायजर साल में एक मात्रो धारने ऐसा कि पती और पत्नी साथ में हैं और अपनी पत्नी को कभी भी कामुक ब्रिष्टी से नहीं देखा भोग वस्तु जोप में नहीं देखा द्वापर से अब तक स्त्रियों को ऐसा ही समझा गया है या तो दासी या भोग वस्तु पूजा की उसकी जैसे काली मा है और वो भी कितनी महान थी उनके जाने के बाद जो संग है रामकृष्णा उसकी सम्हाल करने वाली यही है वो सारे सन्यासियों की पालना करने वाली यही थी एक ऐसी वो विश्व माबनी होली मदर उसको कहते है कि जो सन्यासि तपस्या करे ऐसी उनको उसने पालना दी जो गरबार छोड़कर आये उनको पालना दी तो शारदामा विकार में घसीटने वाली नहीं स्त्री का व्यक्तित वैसा नहों कि कोई पुरुष उसकी तरफ अकरशित हो जाए अकरशित हो रहा है जरूर कुछ न कुछ देहवान है यह भी उतना ही सत्य है विनुबा भावे ने एक जगा लिखा है कि एक ट्रेन से वो सफर कर रहे थे एक महिला थी जो की गजरा पहने हुई थी गजरा पता है ना गजरा वो स्त्री से पूछते है क्या ये गजरा तुमको दिखाई दे रहा है गजरा को पीछे पहनते ना ये क्या तुमको दिखाई दे रहा है वो कहते हैं नहीं तो क्यों पहना है दिखाने के लिए आकर्षित करने के लिए एक साकार मुडली है शायद आपने सुनी होगी पार्सी स्त्रीयों के लिए बाबा ने कहा है किसी को याद है कोई पुरुश लट्टू नहो जाए इसके लिए काली जाली पहन के गुमती है कोई आकर्षित ना हो हमारी दरफ साकार मुडली के मावाग के बाबा के ऐसा हमारा रूप रंग अपने वस्त्र चाल धाल ऐसी ना हो कि आकरशन हो जाए ये भी बोज है यति वो ब्रह्मा कुमार है और उसको आकरशन हो रहा है और हम उसका आकरशन बढ़ा रहे हम पर भी बोज है सुक्ष्ण बोज हमारी जो ब्यूटी है वो सिंप्लिसिटी है जितना सरल जितना सब कुछ वह हमारा ब्यूटी है साधारनता में ही महानता है हमारी रंग ढंग रूप ये सब चो चीज़े है संसार की ये सब हमें नहीं करना है कभी कभी हम सुबह सुबह अमरित वेला कुटिया में बैढते है और कोई बेहन आके बैढते है इतना सेंट और इतना पर्फ्यूम पूरा बाबा की कुटिया भर जाती है पर्फ्यूम से कोई-कोई तो सुक्ष्मवतन परमधाम से धड़ाम से नीचे गिर जाते होंगे इतनी तेज क्या लगा के आते है पता नहीं चलता है सरदर्द भी होता है कोई के योग किसी वो खाती एक भाई तो एक भेन पीछे आके भेटी आराम से योग में था और एकदम खासी चाड़ू चींके चाड़ू हो गई उसकी पाउडर, क्रीम तेल वो भी कौन सा तेल लगाते हैं पता नहीं चलता है उसमें ऐसी सुगंद होती है कि पूरे बाबा के कमरे में फैल जाती आते ही डियोडरेंट कुछ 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 क्या क्या है सुनसार में बहुत सरी चीज़े हैं जो है वो ठीक है ये ठीक है जो है उसको साबून से रगड़ रगड़ के क्या बनाना है क्या करना है मा सारदा उसके बाद है 11 नंबर Mother Teresa Mother Teresa अच्छा एक चूल गया ये दसवा Mother Teresa Mother Teresa की बारे में सब लोग जानते हैं उसका विरोध भी बहुत हुआ है एक रिती से विरोध करने वाले भी लोग थे पर वो विरोध की चर्चा हम नहीं करेंगे कि क्रिश्टन मिशिनरी थी या क्रिश्टन बनाया या जो भी है उन्होंने जो सेवा की 45 इर्स अपने जीवन को समर्पित कर दिया और एक बहुत सुंदर इंसिडेंट है शाइद 30 सब्टेंबर 1940 वो ट्रेन में बैठी थी और जा रही थी उस ट्रेन में बैठे बैठे उसने संकल्प किया कि मैं अपना सारा जीवन जो गरीब है अनाथ है दुखी है और बिमार है उनकी प्रती समर्पित कर दियूं वो एक संकल्प था उस ट्रेन में बैठे बैठे ही अचानक उसको संकल्प आया कि मुझे अपना जीवन इनके दिये देना है और उसने समर्पन कर दिया एक संकल पर समर्पन किसी से पूछा नहीं जब व्यक्ति पूछता है न तब अंदर संदिक्द है हूँ क्या अर्थात द्वंद है जहां करना होता है माँ कभी किसी से पूछने की आवशक्ता नहीं होती है पूछ रहा है अर्थात इच्छा है ना की किसी से नहीं पूछा मदर टेरेसा ने धक से अर्पन कर दिया अपने जीवन को मदर टेरेसा नेक्स्ट सखुबाई इसके विशे में हमने किसी संडे मोटली में पूरा एक शुरवाती वहां से की थी परमात्म प्रेम का प्रतीक है ये भी उसका पती उसकी सास उसका पती तो ठीक था विचरा उसकी सास और उसकी ननत बहुत उसको दुख देते थे तंग करते थे और एक बार तो ऐसा कि वो जैसे ही सत्संग दिखा कि भागी तो उसको पकड़ के लेके आया और एक खंबे से भान के रख दिया भूका रखा साथ दिन तक और वो चिलाती रही विठल विठल भगवान का नाम लेती रही दिखाया है अब ये कितना सत्य है उसके गहरा डिटल में नहीं जाएंगे कि भगवान खूद आते है और खूद अपने आपको वहाँ बान देते हैं और वो वहाँ पहुँच जाती है पंडर पंडरपूर तिर्च स्थान में और वहाँ पर बहुत सरी चीज़े है पर जो भी बाते है उसमें उस क्लास में हमने डिटल बाते बताई है उसका परमात मुप्रेम कि भगवान को भी जुका दिया भगवान को भी आना पड़ा ऐसी आर्थ पुकार कि वो भी नहीं रुख सका उसको आना ही पड़ा ऐसा पुकारना बाबा ने कहा है तुम मेरा बाबा कहो और बाबा हाजिर परन्तु वो दिल का सवधा है मुक का नहीं मुक से कह रहें बाबा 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 और इदर से बाकी कीज़ों में बुद्धी लटकी हुई है इदर से बाबा बाबा कितना क्रिकेट का क्या स्कोर हुआ अच्छा इतना हुआ फिर बाबा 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 कुछ करो ये भी चलुए वो भी चलुए वो भी चलुए वो भी चलुए एक बड़ी अच्छी वात तो नहीं हसी की बात है हम जब उधर मुंबई में थे एक बीके पेशन्ट था बस अब अन्टिम समय चल रहा था उसका और हो गया था, सारा कुछ cancer था, फैल जुगा था, पूरा परिवार आ गया था, तो उसी दिन शाम को hospital की party थी, hospital की party, मतलब hospital का annual एक function था, तो सारे बीके लोग आ गए, उसको समझा रहे, वो patient को कह रहे, आत्मा छे, आत्मा छे, तुम आत्मा हो, तुम आत्मा हो, और कह रहे, बी question चल रहेते साथ साथ, ये ऐसा ही होता है, आर्थ पुकार अर्थात, बस एक पुकार, तो आएगा, जुटा जुटा बुलाओगे तो नहीं आएगा, परसो की साकार मुरली, परसो की, या कल की, सच्चे होंगे तो बाप फरियाद सुनेंगे, जो सच्चे होंगे उनी की फ परियाद सुनी जाएगी, अगला है, रानी लक्षमी भाई, भारवा, वो प्रतीक है, सहस का, वीरता का, स्ट्रेंट का, व्यमन धायनेम स्ट्रेंट, या भूते सभी, शक्ति रूपे निसंसिता, या भूते सर्व, क्या है वो? या देवी सर्व भूतेशु, शक्ति रूपे निसंसिता, या देवी सर्व भूतेशु, दया रूपे निसंसिता, नमस्तस से, नमस्तस से, नमा नमा, वो प्रतीक है सहस का, हिम्मत नहीं आरी, चाहे जान चले जाएगी, पर अपनी जासी को नहीं दूँगी, जान चले जा तावित्रिवाई फुले, भारत की महानाईका है, पहली उस समाज, वहाँ पर स्त्रियों का शिक्षित को पाप समझा जाता था, उसने स्त्रियों की स्कूल खोली, पहली पूना में, शिक्षित किया, जब रास्ते से चलती थी, लोग किचर फेकते थे, विश्टा फेकते थे उसके ओपर पत्थर मारते थे, वो एक साड़ी अपने साथ रखती थी, वहाँ जाके बदलती थी, वो बोरियों में चुपा-चुपा के बच्चों को डालके लेके जाती थी बच्चियों को, चुटी-चुटी कन्याओं को, शिक्षित करने के लिए, समाज का भेंकर विरो अपने उस शाशनकाल में उसने भारत भर में जितने कितना कुछ मंदिर का निर्मान किया, अनक शेतर खोले, प्लाव खोले, बहुत सारा निर्मान कारिया करने वाली ये स्त्रिया, ये सारी स्त्रिया है, असाधारन स्त्रिया है निर्मान कारियत स्थ जगा जगा पर किये जितने जितने मंदिरों को मुसल्मानों ने धौस्ट कर दिया था उन सब का पुनरुद्धान इस व्यक्तिनी किया अल्य वाई होल कर अगला है आनंदमइमा सुनाई इसके बारे में Khaoqatta अपनी अवस्था, अपनी मगन अवस्था में रहने वादी bliss permeated mother इसको कहा जाता है जैसे कि आनंद में मगन है इनके विशे में किसी और क्लास में हम चर्चा करेंगे फिर है बहीना बाई ये भी एक महराष्ट की संत है बहीना बाई और एक संत है सोयरा बाई चोखा मेड़ा एक संत है उसकी पतनी तो ये ऐसे ये सास, सोस, सत्र लास्ट जो है उनके विशे में कभी और चर्चा करेंगे और अठरा भी जो है उसमें हमने रखाए मम्मा को मम्मा एक जाकरित जेतना थी उस अवस्था में निरंतर रहना बहुत बड़ी बात है व्यक्ति सो जाता है यान योग धारना सेवा विस्मृत हो जाता है मम्मा प्रतीक है निरंतर स्मृती का स्त्री शशक्ति करन का ममा प्रतीक है जगत माता का स्त्री को किसी पुरुष की मा बनने की आउशक्ता नहीं है अगर उसे मा ही बनना है तो जगत माता बने किसी व्यक्ति की मा बनेंगी तो उसमें फसेगी किसी को अपना बेटा ही बना दिया तो उसमें अपेक्षाय आ जाती है कि ये मेरे बुढ़ावे का साहरा बनेगा किसी को भाई बना दिया तो फिर उसके याद आती है कि राकी है कहां है और राकी बानने के बाद कुछ दे अपेक्षाय आ जाती है मुम्मा प्रतीक है सर्व सम्मंद जो सांसारिक है उनसे परे है वो किसी से कोई लेना देना नहीं किसी देहधारी से कोई लेना देना नहीं संपूर्न नष्टो महास्तिती का प्रतीक है मुम्मा तो आज अंदराश्ट्रिय महिला दिवस Press for progress संसार की ये महिला है वर्तमान समय भारत में बहुत सी ऐसी महान महिला है जो अध्यात्मिक नहीं है परन्तु महानता उनके जीवन में है modern उनको थो हमने छोड़ी दिया ये केवल भक्ती की कुछ लिए भारत की ये लिए इसके अलावा बाहर के देशों में जाओ राबिया महानते महान संत है Christianity में जाओ एलसेंजा, एविला, ठेकला एक-एक का जीवन यदि हम देखे तो उसमें त्याग और तपस्या कुछ नहीं है उसके अतिरिक्त तुसले इच पैशन इच डे एक-एक दिन, एक-एक वासना को इन्होंने खतम किया और स्वैम को निर्वासना और एक परमात्म को प्रेमी माना वस एक वो Christ और कुछ भी नहीं ऐसी बहुत सारी महानात्म है और हो सकता है किसी जनम में हम ही ये सब रहे और हमने भी भगवान से ऐसा ही प्यार किया था तो प्रेस और प्रोग्रेस अर्थात अपने जीवन में वही त्याग, वही तपस्या लानी है सशक्ति करन करना है आत्मा को यही लक्ष है ओम शन्दी